अलो माई डीयोर्स तो आज आप सभी कि ये इस वीडियो में लेकर आए हूं यमी क्षापी समोसे जोंकि हम भाजार में जाके खाते हैं और अगर घर में इतनी क्षुष समोसे मिले तो और क्यां के नहीं, क्षासटा का समोसे हैं और जोंकि सूपर टीस्टी हैं एकदम क्रिस्पी हैं उपर से स्टफिंग भी एकदम जबरदस्त है चलिए बिना किसी देरी के आप कुछ दिखाते हैं कैसे बनाते हैं समोसी की रेसिपी तो यहां पर मैंने एक परात ले ली है प्लेट ले ली है में 1.5 cup मैदा लिया है 1.5 cup और साथ मैंने सॉल्ट लिया है 1 अच्छा स्वादाता है और टेस्ट अच्छा हो जाता है रोमा और साथ मैंने यहां पर लिया है जो की करीब 5-6 शोटे वाले जो स्पून होते है आप वो लीजिए या फिर टेबल स्पून 2 टेबल स्पून की करीब लगेगा आपका अब हम इसको अच्छा से मिक्स कर लें देखे इस तरह से यह पहली टिप है आपकी कि जिससे समोसे खस्ता बनने के लिए एकदम क्रिस्पी बनने के लिए आपकी जितना क्रिस्पी आप चाहेंगे तो अच्छे से बिल्कुल मुठी बनने चाहिए आगे में आपको वीडियो में बताती रहूंगी और टेप्स कि वैशी क्रिस्पी बाजार जैसी समोसी गया से आप बनाएं घर पर असानी तरीके से तो आप मेरा पूरा वीडियो देख एए अंड तक दूसरी टिप है कि हमाँ जो आटा लगाएं इसका तो टाइट लगाना है हमें और बहुत देर तक इसको मारना है बहुत देर तक इसको करना है जितना आप अच्छा से करेंगे हमारा आटा बेसिकली प्रेस होने के बाद तुरंट वापस उपर आना चाहिए अब यहां पे मैने आलू की stuffing बना लोगी जिती दשה में आटे को set करने रखा है करीब आदे कंते तक मैं रखना है तो त्वड़़ पान में तोड़ा सा उयल लिया है और उत्ते देर में आ गरम हो रहा है अन्टी द्र nuovo को ford लोगी नाइफ को यूज नहीं करना है मेरे को क्योंकि थोड़ा से समूसी में जो स्टफिंग होती ना थोड़ा से मैश्ट होते हैं थोड़ा से पीसे में आते हैं तो विलकुल वैसी मार्केट जासे टेस्ट चाहिए अब यहां पर तेल गरम हो गया है तो यहां पर मैंने जीरा ग्रेंडर पाउडर लिया है टूटी स्पून चाट मसाला और रेट चिली पाउडर लिया है जो कि तीखी वाली और कलर वाली दोनों है आप चाहें तो इसमें थोड़ी से अध्रण ग्रेट करके और गरम मसाला भी आड़ कर सकते हैं अब इन सब को मिक्स कर लें जल्दी से अब हम अपना अलू का हमने स्टफिंग बनाई है जी आड़का है कि ग्रेट्श इत्ध हम बसकर देंगे जो हाथ से हमने उसको फोड़ा है और जल्दी से इसको मिला देंगे जिससे की हमारे अलोमसाले जले ने अफ्र साथ में salt तालें तेस्ट के le Sp और उसको मिक्स कर करेंगे और धनिय की पती थोड़ी सी हरा धनिया गार्णिश के लिए आप चाहें तो इसमें कैश्यू भी डाल सकते हैं पीनट्स भी डाल सकते हैं जैसा अब भी आपको टीस्ट है जो भी आपकी च्वाइस हो यह अगर आपके पास ग्रीन पीस हो तो वह भी बहुत टीस्टी कि यहां पर मैंने आदर गंटा हो गया था इसको रखे हुए अगर आपके पास जादा टाइम नहीं है 15 मिर्ट भी होता है तो भी आप रख लीजे लेकिन कोशिश करिए अगर आदर गंटा रख देंगे तो बहुत अच्छे से सेट हो जाता है हमारा डो अब हम इसको अच् अधिस में कट कर लेंगे अधिक यहां पर मैं थोड़े छूटे वाले समोसे बना रही हूँ बहुत बड़े वाले नहीं बना रही हूं कि घर में बना रहे हैं तो अपने टेस्ट के एक्वार्डिंग और साइस के कोडिंग छूट युटी समोसे खाने भी अच्छ लगते ह हैं तो अगर आपको बड़े बनाने हैं तो वही प्रॉसेस रहेगी बस आप थोड़ी बड़ी लोई ले लिजेगा इसकी यहां पर आप ध्यान रखे कि आपको थोड़ा सा पतला बीलना है साइस पर कोई फरक नहीं पड़ता है कि एकदमी राउंड हो बस थोड़ा सा पतला रखेगा क्योंकि यह मैदा है और अच्छ से खिषता है और जितना हमारा पतला होगा उतनी हमारे खस्ते होंगे तो यह कि Food to be आटाoden कि पनारी की तरफ वाली शीत पतली होगी और और चैंटर में थोड़ी से थिक होगी तो हम इसको गुल गुल गुमाते हुए कि पनारी की तरफ से बिसीकली आप देखेंगे तो मैं बेल रही हूँ है साइट से ताकि साइट से ही करते हुए दीर दीर इसको बढ़ाते जाएंगे और अब देख रहे होंगे कि आपको नीचा से चकला थोड़ा से ट्रांस्पेरेंट से लगने लगेगा अब इसी तरह से हम सारे अपने बना के रख लेंगे ताकि हमारे समोसे बनने में बहुत टाइम ना लगे अगर आप इस तरह से इसको बेल की और शेप देकी रख लेंगे तो ज्यादर प्रॉसेस में लंबा टाइम नहीं लगता है और असानी से बन के रख जाता है लेकि इतना पतला हो अब एक तरफ मैं पान में ओइल लगा दूँगी इसको फ्राइ करने के लिए और हमारे धर समोसे के आलू भी ठंडे हो गए है तो बिलकुल एक दम रेडी है अब आपको बताती हूँ कैसे इसको बनाते हैं, फिलिंग कैसे करते हैं पहले हम बीच से इसको कट कर लेंगे और सेमी सिर्कल शेप में हमारा आ जाएगा अब जो किनारी की उपर की एज़े उसमें हम पानी लगा लेंगे सिर्फ वन फिंगर टिप से आप पानी लगाईगा बाकी फिंगर्स का यूज नहीं करिएगा वो भी मैं आपके आगे बताती हूँ कैसे और जो हमारे फिंगर्स होती है फिंगर्स पर हम दोनो समूसे की एज़ेस को रखके उसको फोल्ड करेंगे ऐसे कोन के शेप में देखिए ओवरलाब करते हुए हमें फोल्ड करना है और इसको आपस में जोइन कर देंगे बहुत धीरे से करिये का जोइन और अब इसको फोल्ड करते हुए आप आसानी से एक तरह से कोन का शेप ले लेगा अब आप आप आराम से इसमें फिल कर सकते हैं यह ना आसानी तरीका अब आप इसमें कोई भी stuffing कर सकते हैं अगर आपको नूडल समूसी जैसे होते हैं या पीजा समूसा होते हैं आपको किसी और समूसी खाने को बना हो आप वो समूसी की stuffing कर सकते हैं प्रोसेस बस वही है अब यहाँ पे हमारा filling हो गई अंदर stuff कर दिया है ring finger की help से अब हम किनारे के water से ही किनारे की तरफ लगा देंगे जिससे अब हम इसको stick करेंगे आपस में ध्यान रखिएगा हमें जो ऊपर की तरफ जो जॉइन करना है वो ring finger की help से हम पानी लगाएंगे और फिर इसको thumb और first finger की help से हम इसको दबाते जाएंगे बहुत जेंटली दबाना है और नीचे भी अच्छे से कर देंगे इसको ताकि हमारे points पे अच्छे से joints हो जाएं अच्छे से खुले नहीं वहना हमारा oil गंदा हो जाएगा अगर हमारे खुल जाएगी stuffing भार आसानी तरीका है ना समोसे बनाने का दूसरा भी हम ऐसी इसी प्रोसेस से बना लेते हैं यह basically practice से हो जाएगा आप शुरु शुरु में टाइम लग सकता है लेकिन अगर आप कई बार करते रहेंगे ना तो बहुत ही आसान तरीका है मेरे साथ भी जब मैंने शुरु शुरु में बनाया था तो बहुत टाइम लिया था बेट क्योंकि अब बहुत जल लिल्दी बनाते रहते हैं घर में सबको सब मुसे बहुत पसंद आते हैं और घर के समुसे की बात ही अलग होती है तो बहुत ही ज़्यादा टाइम ही लगता है अगर आलू बॉइल्ड है और स्टफिंग की त्यारी है बहुत जल दी बन जाता यह शीट आप जैसे कि मैंने बताया फर्स्ट थंब और दुस फिंगर को लेते हुए आप इसको प्रेस करेंगे आराम से इसके जॉइन्ट हो जाएंगे आराम से इसमें कि स्टिक हो जाएगा और फिर आपका खुलेगे नहीं और अगर कने एक खुल रहा है आपको लग रहा है तो बस वहां पर जैंटली आप को सेल कर सकते हैं जैसे मेरा यहां पर मुझे लगा कि थोड़ा सा भू़ को प्रेस कर दिया कंब बीसिकल्येराम इसको सब त्रफ से सील करना है इसको ओवरलाब करते करते हुए हम इसको डो कवर कर देंगे इसी तरह से मैंने अपने सारे समूसी की फिलिंग करके इसको बना लिया है और अगर किसी को चिली पसंदो को होता है ना कि ज्यादा स्पाइसी ज्यादा तीखा खाना है तो आपको पूरे स्टफिंग में मिलाने की जड़ती है आप अल आप अपी रहेंगे कि सबको सबकी टेस्ट के एक वार्डिंग मिल जाएगा जैसे बच्चे हैं बच्चे चिली नहीं खाते हैं तो आप ऐसे अलग से बना के डाल सकते हैं जहां जहां आपको लगी कि सील खुल रही है जहां जहां पर लगी आपको थोड़ा सा अच्छे से नहीं हो रहा है वहां पे आप भल के हाथ से अगर आपको लगी तो आप थोड़ा सा पानी का हाथ लगा लीजे वहां पे और उसको बंद कर दीजे या अच्छे से प्रेस क दीजे, stuffing basically आपके अंदर की तरफ दबनी चाहिए, तो आपका हो जाएगा, अब इस तरह से मैंने सारे अपने बना के रख लिए हैं, अगर आपके करीब सारे अगर समोसे इस तरह से stuffing तयार हो ना, आप इनको बना की भी रख सकते हैं, धक्या अच्छे से, बिल्कुल भी खराब नहीं होते हैं, करीब आदे गंटे पहले अगर मालेजे कोई पार्टी है घर पे, या बर्डे पार्टी है, या कोई guest आने वाले है तो आप इस तरह से बना के रख लेंगे, और फिर पार्टी का enjoy करेंगे, हराम से कुछ भी है आपके घर में, कोई भी get together है, आप इस तरह से बना के रख लिजए, हाफ न आर पहले या वन आर पहले, और एक airtight container में रख लिजए फ्रिज में, और फिर गरब गरम से किये, एक हम इसको रख देंगे, करीब फाइब मिनिट्स लगेंगे समोसु का अच्छा से सिखने में, इसे अंदर तक अच्छा से सिख जाएंगे, इस पूरी प्रॉसस को बनने में करीब मुझे आदर घंटा लग गया था, 30 मिनिट्स के करीब, आप दीरे दीरे इसको पलटेएगा, इसको आप मीडियम टू हाई फ्लेम बीजिश में करते रहें, और फिर जब आप देखें कि थोड़ा सा साइट से कलर चेंज हो रहा है नीचे की तर बस पलट के देखते रहें, और बस कुछी मिनिट्स में हमारे घर के बने हुए समू तो उसे एकड़म रेडी हो जाएंगे, देखें कलर भी थोड़ा थोड़ा चीन जोने लगा है, अगर आपको और क्रिस्पी चाहिए, थोड़ा सा डाक चाहिए, तो आप थोड़ा देर तक उसको फ्राय कर लिजए, समू से हलका सा रोस्टेट जादा अच्छ लगते हलके स और आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है, तो आप जरूर से लाइक करिएगा, चैनल को अभी आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज जल्दी से जाके अभी सब्सक्राइब करिए, तो कि आगे बहुत अच्छ अच्छे वीडियो में डालने वाली हूँ, ज्यो करिए और enjoy this recipe, please try it, this recipe, यह बहुत अच्छे बनने वाली है, और आपके घर के सब्सक्राइब को बहुत ही पसंद आने वाली है, अगर इस तरह से बनाएंगे न, तो बहुत ही crispy बनने वाले समूसे हैं, बहुत ही कम तेल में, देखिए मेरे हाथ में बिलकुल भी नहीं तेल जाया, कढ़ाई भी मेरी तेल की बिलकुल नहीं गंदी हुई, बिलकुल भी तेल खराब नहीं हुआ, और घर में घर की स्टफिंग, घर का फ्रेश ओयल, बहुत ही सूपर टेस्टी, बस हम उसे बन के तेयार हैं, तो जरूर से ट्राइब करिए, एपनी फामली मेंबर के सा इसको नहीं करने वाली हुँ, enjoy this recipe, thank you so much for watching.